हेलो फ्रेंड स्वागत है हमारे इस नई यूटीब चैनल कॉल नदीम टेक पे दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का बहुत सारा डिम आयता इस्टाग्राम पे और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने पूछा था कि जो यूटीब पे आप लाइव आयते वो कैसे आयते और क्या-क्या चीजें आपने अपनाई थी लाइव आने के लिए तो दोस्तों यहाँ पे मैं बहुत ही सिंपल और आसान ट्रिक बताने वाला हूँ आपको अगर आप छोटी यूटीबर हैं अगर आपका सस्क्राइबर एक हजार से जादा है तो आप लाइव कैसे आ सकते हैं यह अपने यूटीब चैनल पे तो दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ और बताने वाला हूँ कि आप लाइव कैसे स्ट्रीम कर सकते हैं अपने आपको आप लाइव कैसे प्रिजेंट कर सकते हैं यूटीब चैनल पे तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखते याज हम इसे के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगेइन! दोस्तों यहाँ पे अगर आप आना चाहते हैं लाइफ तो आपको यूट्यूब का एक क्राइटेरिया है, उसको कम्प्लीट करना बहुत जरूरी है, दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग बोलते हैं कि जीरो सस्क्राइबर होंगे तब भी आपका यूट्यूब चैनल आप लाइफ स्ट्रीम कर सकते हैं, या फिर 100 सस्क्राइबर होंगे तब भी आप लाइफ स्ट्रीम कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको 1000 से ज्यादा सस्क्राइबर लाना पड़ता है अपने यूट्यूब चैनल पे तब ही आप लाइफ स्ट्रीम कर सकते हैं, और दोस उसके भी आपको live channels या फिर live stream देखने को नहीं मिलते हैं दोस्तों यहाँ पर बता दे कि बहुत सारे इसी community guidelines है YouTube के policies में तो यहाँ पर उसी हिसाब से आपको follow करना होगा और live आने के लिए आपको 1000 से ज़्यादा subscriber गेन करना बहुत important है दोस्तों यहाँ पर अगर आपको आना है अपने mobile phone से live अपने YouTube channel पर तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही आसान तरीका आप से आ सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको open करना होगा अपना YouTube application जिसमें आपको कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पे tap करना होगा और tap करने के बाद आपको एक तीन option दिखाए देंगे जो कि video, live और post option दिखाए देंगे दोस्तों यहाँ पे video पे अगर आप click करते हैं तो आप video upload कर पाएंगे live पे click करते हैं तो आप सीधा आप अपने youtube channel के live के option पे आप आएंगे और दोस्तों यहाँ पे अगर post पे आप click कर सकते हैं तो यहाँ पे आप बहुत सारे ऐसे post हैं जो कि आप अपने viewers को show कर सकते हैं दिखा सकते हैं कि कौन सा post आप post कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पर अगर live के बारे में बात करें तो यहाँ पर live पर click करते हैं और कुछ ऐसा interface आपको देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पर अगर camera के बारे में बात करें तो यहाँ पर camera को rotate भी कर सकते हैं, rear का camera इस्तिमाल कर सकते हैं, front का camera इस्तिमाल कर सकते हैं, इसी camera के features में आपको यहाँ पर दिया गया है, दोस्तों यहाँ पर इसको rotate कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि आपको कैसे क्या करना है दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है create a title और दोस्तों यहाँ पर rotate करने के बाद हम यहाँ पर लिख लेते हैं title सबसे पड़ी बात टाइटिल होती है और टाइटिल में हम लोग लिखेंगे लाइव स्ट्रीम ऑन यूट्यूब लाइव स्ट्रीम ऑन यूट्यूब जैसा कि यह डेमो है तो यहाँ पर डेमो लिख देंगे तो यहाँ पर अगर हम डेमो कर रहे हैं तो लाइव स्ट्रीम ऑन यूट्यूब डेमो लिख सकते हैं या कुछ भी आप नॉर्मल लिख सकते हैं यहाँ पर अगर आप लोगों को लाइव आना है तो कुछ भी आपको बताना है audience को तो यहाँ पे अगर title लिख देते हैं तो लोगों को title so होगा उसके तरब से आपको वीडियो में wash time ज़्यादा मिल सकती है दोस्तो यहाँ पे इसको करते हैं back और देखते हैं और भी क्या-क्या option आपको देखने को मिलते हैं दोस्तो यहाँ पे दिया गया है public इस पे अगर आप click करते हैं तो दो option आपको देखने को मिलता है public अगर करते हैं click तो सभी को ये view होगा आपका live दिखेगा और अगर आप करते हैं unlisted तो जिसको आप link भेजेंगे बस वही scene कर सकता है आपके videos को तो यहाँ पे जैसा कि हमारा demo चल रहा है तो यहाँ पे unlisted कर देते हैं और दोस्तो यहाँ पे देखेंगे कि कोई भी हमारा demo नहीं देखेगा सिवाए आपके क्योंकि आपके लिए ये video बन रहा है दोस्तो यहाँ पे दिया गया है location लोकेशन भी आप चाहे तो set कर सकते हैं अगर नहीं चाहे तो आप उपर जा सकते हैं दोस्तो यहाँ पे दिया गया है audience is there video for kid तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पे click करेंगे click करने के बाद option आएगा yes it is made for kid तो यह kids के लिए नहीं है तो यहाँ पे सीधे click कर देंगे no it's not made for kid नीचे जाते हैं तो देखते हैं तो यहाँ पे क्या क्या और चीजे दी गई है तो यहाँ पे लिखा हुआ है do you want to restrict your video to an adult audience तो यहाँ पे अगर कोई भी हम ऐसा videos बनाते हैं तो उसको हम hide भी कर सकते हैं या restrict भी कर सकते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे no I don't restrict my video to viewers over 18 यहाँ पे हमने click कर दिया और दोस्तों यहाँ पे और भी बहुत सारे option है जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे schedule है यह schedule change कर सकते हैं advance setting है दोस्तों यहाँ पे advance setting में आप allow chat भी कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पे और भी बहुत सारे sponsorship या placement जो product की placement होती है paid promotion होता है वो आप इसमें enable कर सकते हैं तो इसके कोई जरुवत नहीं है यहाँ तो यहाँ पे back आ जाते हैं next next करने के बाद यह आपको ऐसे windows पे लेके चलेगा जिसे आप live आ सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को thumbnail set करने के लिए बोलेगा और automatic thumbnail capture कर लेगा और दोस्तों यहाँ पे आप चाहें तो thumbnail set भी कर सकते हैं अपने edit में जाके edit setting, retake thumbnail और upload thumbnail अगर आप click करते हैं तो सीधे आपकी यह gallery में पहुचाएगा और बहुत सारी videos आपको दे देगा दोस्तों जैसे यह thumbnail हम ले लेते हैं for example तो यह thumbnail set हो गया और दोस्तों यहाँ पे अगर आप go live करेंगे तो आप सीधे के सीधे पहुच जाएंगे अपने live video पे दोस्तों यहाँ पे चलके देख लेते हैं go live करके तो यहाँ पे हम live आने वाले हैं जैसा कि यह unlisted video है तो किसी को so नहीं होगा दोस्तों यहाँ पे लिख रहा you are live यानि आप live हैं तो ऐसे ही कुछ interface आपको देखने को मिलेगा जब आप करेंगे public और यहाँ से बहुत सारे chats आप पढ़ सकते हैं बहुत सारे top chat देख सकते हैं live chat देख सकते हैं तो बहुत सारे ऐसी चीजे हैं वो आप कर सकते हैं दोस्तो करने के बाद यह सारी आपको details देदेगा कि कितने देर में आपने क्या क्या किया है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं playback 0, new subscriber 0, total wash time आपको क्या मिलेंगे, peak concurrent क्या है, duration क्या है, average wash time, यह सारी चीजे आप लोगों को मिल जाएगी, जैसे viewers जो होते हैं वो आपके videos को को मिलेगा, यह सारी चीजे इसमें आपको एक summary देखने को मिल जाएगी, तो ऐसे आप बहुत ही चोटा सा example देखर में मैंने समझाया है, कि आप live कैसे आ सकते हैं, और इस वीडियो से आप लोगों को पता चल गया होगा, इसके बाद आप लोगों को करना क्या है, आप वीडियो में add हो जाएगा, और दोस्तों हलाकि यह अन लिस्टेट वीडियो है, दोस्तों यहाँ पर आप वीडियो को edit भी कर सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारी चेंज है, जैसे description चेंज कर सकते हैं, टाइटिल चेंज कर सकते हैं, और यहाँ पर delete अपलोड भी कर सकते हैं, दोस्तों यहाँ पे हमने इसको unlisted में रखा है इसलिए हम सीधे यहाँ पे delete कर देते हैं दोस्तों यहाँ पे एक चीज और बता दे कि आप लोगो अगर बहुत ही लंबा वीडियो आप live करते हो तो थोड़ा सा आपको wait करना पड़ेगा और यह वीडियो पे जल्दी से include नहीं होगा क्योंकि इसमें time लगता है प्रॉक्स 24 hours लगते हैं कि यह वीडियो में include हो जाए कुछ लोग बहुत परिशान हो जाते हैं कि जो हम live किये हैं वो वीडियो गया कहां तो please परिशान होने की कोई जरूरत नहीं है आप लोग बस wait करिये और आप लोगों को एक अच्छे network की जरूरत होगी अच्छे connectivity की जरूरत होगी अच्छे wifi की जरूरत होगी ताकि आप बहुत अच्छे से यहाँ पे stream कर पाएं तो दोस्तों यहाँ पर परिशान होने की कोई जरूरत ही है 24 गंटा आप wait करेंगे और आप connected रहेंगे अपने network से ताकि यह वीडियो अच्छे से upload हो जाए और सभी viewers को यह scene हो जाए पूरी की पूरी वीडियो तो दोस्तों यहाँ पर live stream आने के बावजूद भी आप अपने वीडियो को अपने playlist में रख सकते हैं आप अपने वीडियो को videos के option में रख सकते हैं delete कर देते हम इस वीडियो को और ये वीडियो हो जाएगी delete तो दोस्तो यहाँ पे हमने बता दिये कि कैसे आपको live आना है दोस्तो यही simple तरीका है आप बहुत आसानी के तरीके से live आ सकते हैं और दोस्तो यहाँ पे आप लोगों को 1000 से उपर subscriber होना जरूरी है तब ही आप बहुत ही आसानी के तरीके से आप इस्तिमाल कर सकते हैं अपना live stream दोस्तों बहुत लोग कहते हैं कि 0 subscriber होगा 100 subscriber होगा आप बहुत ही जुगार से उसको कर सकते हैं लेकिन अगर आपके subscriber बहुत low है तो आपके watch time भी नहीं आएंगे कोई भी मतलब नहीं है आपके live आने का दोस्तों यहाँ पे अगर आपके 1000 subscriber से ज़्यादा होते हैं तो आपको live आने में बहुत मजाएगा दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को पता चल गया होगा कि आपको live stream आने में क्या क्या चीज़े आप लोगों करनी पड़ती है इस हमारे पूरे वीडियो को देख करके दोस्तों यहाँ पे उमीद करते हैं कि आपको बहुत सारी information समझ में आई होगी और बहुत ही आसानी के तरीके से आसानी के trick से आप live आ सकते हैं दोस्तों बस आज के लिए इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो कंटेंट पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कोई भी सवाल या सुझाओ आपकी मन में हो तो कमेंट बक्स में ज़रूर लिकें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें और पे क्लिक कर दें ताकि सारी नोटिफिकेशन हमारी वीडियो को आपको मिले जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं तो ऐसी वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे तब तक के लिए अपना खयाल रखें